जैहिन तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गोरकपुरी से विद्याले की एक बहुत ही महत्पूर नोटिस के बारे में और यह नोटिस बेसिकली आपके एक्जाम से समंदित है तो यह काफी इंपोर्टेंट है तो वीडियो को शुरू से अंतर जरूर देखें और साथी साथ मैं आपको बता दू कि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि फर कटाफ कितना बनेगा हम लोगों का तो मैं आपको बता दू कि जो कटाफ वाली वीडियो है वह एक से दो दिन में इस चैनल पर अप्लोड हो जाएगी क्योंकि जो आपका लगभग आपका कर चुके हम लोग तो जल्दी ही कटाफ वाली वीडियो होगी तो आप लोग परिशाद ना होएगे ठीक है हो सके तो आप लोग जो है 2022 का और 2021 का कटाफ आप लोग देख सकते हैं इस चैनल पर जाके ठीक है बिशिकली आप लोग यूटूब पर सब्सक्राइगी तो आपको मिल जाएगी वीडियो या फिर डीडियो कटाफ 2022 आप लोग जाके देख सकते हैं ठीक है तो अब बात करते हैं आज के नोटिस की तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं बेशिकली है जो नोटिस है यह जो है टाइम टेबल से स्वंदित है और इसमें जो है बताया भाग एक का जो मुख्य परिच्छा यह पूरग परिच्छा कारेक्रम है आप लोग हैं पर देख सकते हैं टाइम टेवल दिया गया है तेज तरिक से एक्जाम स्टार्ट है ठीक है समय है आपका 9 से 12 बजे आप लोग यहां पर देख सकते हैं और और जो इसका एक्जाम होगा ठीक है आप लोग पूरी नोटिस भी पढ़ सकते हैं कि समच समंदित को सुचित क्या जाता है कि पैसिफिक कॉलेज और फीजो थेरेपी लच्छेपूर गोरभपूर के बीबीटी भाग एक की जो परिच्छा है इस टाइम टेवल पर होगी साथी साथ आगे भी है ब बीबीटी भागतीन का भी टाइम टेवल यहां पर दिया गया है तो यह जो है बीबीटी भागतीन का जो है टाइम टेवल है और अगे आप सभी लोग देखेंगे तो आगे जो हैं बिबीटी भाग चार का भी दिया गया है यहां पर टाइम-टेबल यह भी जो है मुख्य परिच्छा पूरख परिच्छा से सुंपनेदिद हैं आप लोग इसका भी स्क्रिम्वर्ट ले लेंगी ठीकर इसका भी जो सेंटर भाग दो का भी यहां पर दिया गया है तो जो भी स्टुडेंट बिसी एमल्टी और साथ इसाद बिसी बीपीटी के हैं वह सारे स्टूडेंट जो है इस नोटिस का यहने कि इस टाइम टेबल का स्क्रिंस ले लेंगे बिसी एमल्टी भागतीन का आप लोग देख सकते हैं ते लेंगे और बिती पूर्ण दिखा दिया थी आपको आप आपनेरशन ले लिया होगा आप लोग अपना जो हो पेपर मैश लेंगे और प्रसन पत्रों की करम बद्दता के संब्द में कोई यांश'sकार नहीं धिए घगा सकता है कि किसी भी दफा में परिक्षा का बहिस्कार अनुसासन हिंता मानी जाएगी और पूर्ण जो है परिक्षा की कोई विवस्थान नहीं होगी ठीक है तो आप लोग इस एक्जाम को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे क्योंकि इसके बाद इस एक्जाम को दुबारा कंडक् में नहीं छोड़ेंगे और सभी लोग इस एक्जाम को देंगे जिसका भी एक्जाम है बीपीटी और अमेल्टी वालों का ठीक है तो इस वीडियो में पर इतना है आगे कोई और भी नोटिस आती है तो उसके लिए आप लोग चैनल को सब्क्राइब कर लिजी ठीक है तो अ